देखिए, इतना तो लगभग आपको पता ही होगा कि यूपीएससी के मेंस एग्जाम में या कहें तो सीएसई के मेंस एग्जाम में एक ऑप्शनल सब्जेक्ट भी सिलेक्ट करना होता है। अब यूपीएससी के द्वारा एक लिस्ट दी जाती है, तो उस लिस्ट में से किसी एक ऑप्शनल सब्जेक्ट के रूप में आपको सिलेक्ट करना होता है। अब सबसे पहला डाउट, देखिए मेरे पास कई सारे क्वेश्चन आ चुके हैं स्टूडेंट्स के कि एक तो ये पूछते हैं कि कौन-कौन से ऑप्शनल सब्जेक्ट हैं, दूसरा ये पूछते हैं कि आखिर इसको सिलेक्ट कैसे किया जाता है, क्या इसका कोई क्राइटेरिया होता है या इसका कोई बेस होता है, तो उस पर भी बात करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लिस्ट देखते हैं कि आखिर लिस्ट क्या होती है। देखिए, मैं आपको बता दूं कि यूपीएससी के द्वारा टोटल अड़तालीस, अड़तालीस सब्जेक्ट्स की लिस्ट दी जाती है, उसमें से एक आपको सिलेक्ट करना होता है, जिसमें है agriculture, animal husbandry and veterinary science, तीसरा है एंथ्रोपोलॉजी, चौथा है बॉटनी, पांचवा है केमिस्ट्री, ऐसी है civil engineering, commerce and accountancy, economics, electrical engineering, geography, geology, history, law, management, mathematics, mechanical engineering, medical science, philosophy, physics, political science and international relations और साइकोलॉजी, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और सोशोलॉजी, स्टैटिस्टिक्स और इसके बाद जूलॉजी। और इसके अलावा आप लिटरेचर के रूप में इन जो भाषाएं हैं, ये जो लैंग्वेज हैं, इनमें से आप किसी को भी ले सकते हैं। मतलब टोटल अड़तालीस इसको ही मिला के मैं बताया था, जिसमें है असमिया है, बंगाली है, बोडो है, डोगरी है, गुजराती है, हिंदी है, कन्नड़ है, कश्मीरी है और कोंकणी है और मैथिली है और मलयालम है, मणिपुरी है, मराठी है, नेपाली है, उड़िया है और पंजाबी है, संस्कृत है, सैंथली है और सिंधी है, तमिल है, तेलुगु है, उर्दू है, इंग्लिश है। मतलब टोटल मिला के अड़तालीस हैं। इनमें से चाहे आप ले लें एक लिटरेचर सब्जेक्ट के रूप में, या आप इन ऊपर वाले में से भी किसी एक सब्जेक्ट को ले सकते हैं। अब हम सेकंड जो डाउट है उस पर बात कर लेते हैं कि सबसे पहले ये जानते हैं कि यूपीएससी ने कुछ ऐसा क्राइटेरिया डिसाइड किया है कि जैसे कि आपने ग्रेजुएशन में अगर इंजीनियरिंग पढ़ी है तभी आप सिविल इंजीनियरिंग ले पाएंगे, इलेक्ट्रिकल ले पाएंगे, या आपने अगर ग्रेजुएशन में कॉमर्स लिए तभी आप कॉमर्स वाला सब्जेक्ट है ये ले पाएंगे, या अगर आप डॉक्टर की पढ़ाई आपने की है तभी मेडिकल साइंस ले पाएंगे। तो आपको बता दूं ऐसा कुछ भी नहीं है, यूपीएससी ने ऐसा कोई भी रूल्स, ऐसा क्राइटेरिया डिसाइड नहीं किया है। ये टोटल आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको क्या पसंद है, आप क्या लेना पसंद करते हैं। दूसरी चीज ये है कि इसका बेस क्या होना चाहिए कि आखिर कैसे ऑप्शनल सब्जेक्ट लें। तो मैं सबके लिए दो चीजें बताता हूं कि पहला बेस आपका रहेगा कि आपका इंटरेस्ट किस सब्जेक्ट में ज्यादा है। दूसरा आपका बेस रहेगा कि उसका स्टडी मटेरियल आपको आसानी से मिलना चाहिए, क्योंकि उसके नोट्स बुक नहीं मिलेंगी तब भी आपको प्रॉब्लम आएगी।
और अगर आपका इंटरेस्ट उसमें नहीं होगा तब भी प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि आपका मन ही नहीं लगेगा पढ़ते हुए, और बाद में आप चेंज करेंगे कि यार पॉलिटिक्स मैंने गलत ले ली, अब जियोग्राफी ले लेता हूँ, तो उसमें क्या होगा, टाइम वेस्ट होगा। तो इसलिए टाइम वेस्ट ही नहीं करना है, क्योंकि सारी जो लड़ाई यूपीएससी की होती है वो टाइम के ही ऊपर होती है। तो टाइम वेस्ट नहीं होना चाहिए, बहुत अच्छे तरीके से सोच समझ लेना कि आपका किसमें ज़्यादा इंटरेस्ट है, और फिर जिसमें इंटरेस्ट है क्या उसका स्टडी मटेरियल आराम से मिल जा रहा है, क्या आपको उसकी जो कोचिंग करनी है क्या कोचिंग के क्लासेस आराम से मिल जाएंगे, या अगर आपको सेल्फ करनी है तो क्या उसके नोट्स वगैरह मिल जाएंगे। ये सारी चीज़ें सोच लेना, उसके बाद ही किसी सब्जेक्ट को सिलेक्ट करना और उसके लिए प्रिपरेशन करना। क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि आप पहले प्रीलिम्स निकालेंगे फिर उसके बाद ऑप्शनल सब्जेक्ट की तैयारी करेंगे, नहीं, आपको स्टार्टिंग में ही तैयारी करनी होती है। जब आप प्रीलिम्स की तैयारी करेंगे तभी आपको मान के चलना होता है कि इस बार मेरा प्रीलिम्स इस बार क्लियर हो जाएगा और मैं मेंस एग्जाम दूंगा। क्योंकि अगर आपने ऐसा माना कि यार कुछ पता नहीं है कि इसमें प्रीलिम्स क्लियर होगा या नहीं होगा, तो फिर क्या होगा, फिर आपकी ऑप्शनल सब्जेक्ट की जो तैयारी है उसमें ज़्यादा टाइम नहीं मिल पाता, उसमें बहुत कम टाइम ही मिलता है। तो इसीलिए आप कोशिश ये करें कि आपकी तैयारी उसी के साथ में चले, तो इसलिए बहुत सोच समझ के आपको ऑप्शनल सब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं।